एवरीवन, आज की वीडियो में हम class7 की आपकी इंग्लिश की worksheet नंबर थर्ड, डेट है इस worksheet की 12 April 2021। आज की worksheet में बच्चों हम वर्ब टू बी देखेंगे, ठीक है। Is am are, this are the three present tense verb of to be. तो इज़ एम आर, ठीक है, इन तीनों टू बी वर्ब्स को हम देखेंगे इसमें। जैसे इज़ है और एम है, इसका यूज़ हम कहाँ कहाँ करते हैं बच्चों, तो जितने भी हमारे सिंगुलर नाउन्स होते हैं और प्रोनाउंस होते हैं, ठीक है, वहाँ पर हम इज़ एम का यूज़ करते हैं। जैसे ही है तो ही के साथ इज़ का यूज़ करोगे आप, शी है, ठीक है, शी के साथ भी इसका यूज़ किया जाता है, इट है उसके साथ भी हम इसका यूज़ करते हैं। इसके अलावा आई के साथ हम एम का यूज़ करते हैं। ओके, आपको याद करना है बच्चों की ही के साथ आपको इसका यूज़ करना है। हिंदी में ही का होता है आपका वह। जब हम किसी लड़के के लिए बात करते हैं कि वह श्याम है या वह राम है, तो वहाँ पर हम ही लगाते हैं। तो ही के साथ जो आपको हेल्पिंग वर्ब यूज़ करना है वो कौन सा करना है, इज़ यूज़ करना है, ठीक है। उसी तरह शी लड़की के लिए यूज़ किया जाता है तो उसमें इज़ यूज़ करना है। इट के साथ भी आपको इज़ यूज़ करना है, आई के साथ आपको एम यूज़ करना है, ठीक है। उसी तरह जब प्लुरल नाउन्स और प्रोनाउंस होते हैं तब हम क्या यूज़ करते हैं, तब हम यू, वी और दे के साथ आर का यूज़ करते हैं, ए आर ई आर, ठीक है। यू के साथ, वी के साथ, दे के साथ, और इसके अलावा जितने भी आपके प्लुरल नाउन्स हो गए या फिर प्रोनाउंस होंगे, सबके साथ हम आर का यूज़ ही करेंगे, ठीक है। उसके बाद आपके क्वेश्चंस दिए गए हैं आपके लिए। सबसे फर्स्ट है read the first sentences and complete the second one as in the solve example. जैसे फर्स्ट है दिया गया है कि अनिल इज़ स्विमिंग, ठीक है, तो आप क्या लिखोगे, he is seven years old. यहाँ पर ही के साथ फिल करना है ना, तो हम इज़ फिल करेंगे। नेक्स्ट है आई एम नॉट लेजी, तो आप फिल करोगे आई एम स्ट्रॉन्ग, ठीक है। फिर नेक्स्ट है ship are sailing in the sea, they are moving towards beach. तो दे के साथ हमने यहाँ पे क्या यूज़ किया, आर यूज़ किया, ठीक है। आप नोटबुक में आंसर नंबर फर्स्ट डाल के बच्चों, आंसर नंबर फर्स्ट डाल के ये सेंटेंसेस लिखोगे, ओके। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड है read the following sentences aloud twice and circle the to be verb. तो आपको इन सेंटेंसेस को पढ़ के दो बार पढ़ना है आपको, और उसके बाद इसमें जो टू बी वर्ब्स है उसको फाइंड करना है, ठीक है, सर्कल करना है। जैसे फर्स्ट में है I am, तो I am हो गया, ओके, फर्स्ट में एम हो गया हमारा, और आई एम स्ट्रॉन्ग इसमें भी एम हो गया। फिर नेक्स्ट है ही इज़, तो इज़ इसके ऊपर आप सर्कल करोगे, he is strong and she is talented, तो इज़ के ऊपर भी आपको सर्कल करना है। फिर थर्ड है it is strong it is fast, तो यहाँ पर इज़ के ऊपर आप सर्कल करोगे और इट इज़ फास्ट, ठीक है। We are strong and healthy, तो आर के ऊपर आप सर्कल करोगे। फिर नेक्स्ट है you are strong and wise, तो आर के ऊपर यहाँ पर भी सर्कल होगा। सिक्स है they are strong and intelligent, तो यहाँ पर भी आर के ऊपर होगा, ठीक है। मैं क्रॉस कर देती हूँ बच्चों, आप अपनी नोटबुक में सर्कल कर लेना। एम एम, यहाँ पर इज़ हो गया, यहाँ पर भी इज़ हो गया, ठीक है, यहाँ पे आर हो गया, यहाँ पे भी आर और यहाँ पे भी आर, ओके। ये आपको अपनी नोटबुक में लिख के फिर सर्कल करना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है बच्चों, fill in the blanks By choosing the correct option is am are. इन तीनों में से आपको कोई एक ऑप्शन चूज़ करके इसे भरना है। जैसे फर्स्ट है I am a girl he is a boy, कि मैं एक लड़की हूँ और वह एक लड़का है, ठीक है। तो आई के साथ हमने एम फिल कर लिया, ही के साथ इज़ फिल कर लिया। सेकंड है वी, तो वी के साथ हम क्या फिल करेंगे, आर, ठीक है, ये सेकंड का है। आ, उसके बाद है शी इज़ हैप्पी, तो थर्ड में आएगा इज़, कि वह खुश है। थर्ड है दे आर, फोर्थ में हम फिल करेंगे are, they are in the park. Fifth में हम फिल करेंगे इज़, इट इज़, ठीक है, इट इज़ कोल्ड टुडे, आज क्या है, आज ठंडी है। सिक्स है यू आर, सिक्स में आप फिल करोगे यू आर राइट, कि तुम सही हो। ओके, फर्स्ट में एम और इज़ आ जाएगा, सेकंड में आपका आर आ जाएगा, उसके बाद थर्ड में इज़, फोर्थ में आर, फिर इट के साथ इज़ और फिर सिक्स में आपका आर, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्थ है बच्चों कि complete the paragraph with is am are, हमें इज़ एम आर के साथ इसे कंप्लीट करना है। तो सबसे फर्स्ट हेलो I am, ठीक है, फर्स्ट में आप भरोगे I am summer, कि मैं समर हूँ। I study in class seventh, मैं class 7th में पढ़ता हूँ। I play with my brother in the evening, मैं इवनिंग में अपने ब्रदर के साथ खेलता हूँ। ही इज़, ठीक है, ही के साथ हम क्या फिल करेंगे, he is, he is elder to me. I के साथ आप फिल करोगे यहाँ पर am, I am 12 and he is 13 years old, कि मैं 12 साल का हूँ और वह 13 साल के हैं। We go to the same school, हम एक ही स्कूल में जाते हैं। We have a cat, it is, ठीक है, इट के साथ हमने क्या यूज़ किया, इज़ का यूज़ किया। It is white in colour, we are always happy together, हम हमेशा खुश रहते हैं। तो वी के साथ हमने क्या यूज़ किया, आर यूज़ किया, ठीक है। तो ये थी आज की आपकी वर्कशीट, आई होप आपको अच्छी लगी हो। Thank you so much.